हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ सुरज और मैं आज आपके बीछ लेकर आऊं कार्वनिक रसायन और उसके योगिक जो की पहला चप्टर है कार्वनिक रसायन विज्ञान की एक परमुक साखा है और इसकी जो दूसरी साखा रसायन का है वो है और कार्वनिक रसायन तो कार्वनिक और और कार्वनिक दो भागों में ये बट जाता है उसके बाद आप कहता है कि कार्वनिक रसायन जो है वो किस तरह से बना है ये तो कार्वनिक रसायन का मुखिता संबंद जो है वो किस से होता है कार्वन था हाइड्रोजन से होता है अनुवाला जो भी योगि करवनिक होगा उसके संडचना गुन धर्म रसायनिक अभी के लिया है इत्यादी का जो निर्मान होता है वो इसके बारे में इस शेप्टर में अध्यान किया जाता है कि कौन-कौन से योगिक जो है वो कारवनिक नेचर के हैं या अर्थात हैड्रोजन और कारवन या अन्य तक के साथ संयोग करके इनका निर्मान हुआ है इस शेप्टर में विस्तार से ये बताया जाता है कि आखिर का ये जो कारवनिक योगिक हैं वो कौन से होंगे इसके क्या प्रकार होंगे उसके बारे में पूरा का पूरा डिटेल्स होता है अब इसमें जो वन बाइवन करके अक्सीजन, हैलोजन, फास्फोरस, सिलिकॉन, गंधक यानि सल्फर इत्यादी के साथ या संयोग करके अलग ताइप के कार्वनिक योगिकों का निर्मान करते हैं। इसका मतलब है कि नाइटोजन भी रह सकते हैं, कार्वनिक योगी के साथ ऑक्सीजन भी रह सकते हैं, तक्त्पों से मिलकर बने योगिकों को ही कहते हैं और इनके बीच प्राया सासायोजक बंधन बना रहता है यानि कि यह साज़सायोजक बंधन से जुड़े होते हैं और ये कारवनिक योगिक जो है वो केवल कारवनिक विलायक में ही घुलनसील होते हैं मतलब ये कारवनिक विलायक जो होंगे कारवन के जो विलायक होंगे उसी में या घुलनसील होंगे इसके अलाबा या किसी अन्य पदार्थों में घुलनसील नहीं होते हैं तो घुलंसील क्या होता है गुलंसील वे पदार्थ होते हैं जो किसी अन्य पदार्थ में घुल सके लेकिन ये कारवनिक विलाग में घुलते हैं आगे देखते हैं उधारण के लिए जो कि जो है एक जव इसकी उपस्तती जो है वो सबसे अधिक जो पाई जाती है वो जव पदार्थों में पाई जाती है जो कि जव से निकलता है जो कि जव से उत्पन हो सकता है अब यहां पर है कि कारवन और हैडोजन के जो योगित होंगे वो हैड्रो कारवन कहलाते हैं और मिथेन सबसे छोटा अनुसुत्र वाला एक हैड्रो कारवन है सबसे पहला हैड्रो कारवन मिथेन है इसका सुत्र होता है CH4 यहां पे लिखने प्रिकांट में थोड़ा सा प्राब्लम हुआ है, CH4 वो नीचे की तरफ रहता है, अब इसी में आगे देखते हैं कि हैड्योकारवन्स योगियोगिक होते हैं उसके क्या निचाद थो हाड़कारवन्स योगियोगिक जो होते हैं जिने हाड्योजन और करवन के संयोग से जो ब है आप औरु संत्रिक है घरियास करूंगा आज मैं थे ओर कायरो आंगे है कि जो हेड्रोकरबंस जो dzięki हैड्रोकरबंस होते हैं यह खुली सरिंखला में होते हैं, है कुली सरिंखला में यानि st应 किसी प्रकार का हम गंध नहीं होता है इसकी जो प्रकार का गंध pineapple नहीं होता है और दूसरा आता है और शंत्रिफ्थ हाड़ोगों में बाटा गया किसे वाइड को दो भागों में बाता जाता है वो है आपका अट और दूसरा आता है आपका जिसे कि आप कह सकते हैं संत्रित थाडोकारवन एलकेन और दूसरा आता है आपका का संत्रित थाडोकारवन पुन्ह दो भागों में बढ़ता है वसंत्रित hadlocarvans जो होते हैं, वो दो भागों के बड़े हैं, so Hudkins और this is acetylene hadlocarvans भी कहते हैं, इसे क्या कहते हैं, 3 भंधन माले को acetylene कहते हैं, लाले hadlocarvans धन्यबाद इस विडियो में आन तक बने रहने के लिए तब तक के लिए जय जय भारत